Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। चलो स्टार्ट करते हैं आज हम लोग infectious disease जो हमारा चैप्टर चल रहा था उसका लास्ट लेक्चर, ठीक है ना। तो वायरल इन्फेक्शन की हम बात करेंगे और यहाँ पर सिलेबस चेंज हुआ तो कोविड यानी कि कोविड नाइनटीन जिसको हम sars cov two, ये एक ही नाम है बेटा पूरा sars cov two, ठीक है ना। यहाँ पे लिखा होता तो हटा दिया मैंने, ठीक है। sars cov two पूरा एक ही नाम है जिसको हम लोग शॉर्ट फॉर्म में कोविड नाइनटीन भी बोल देते हैं। अब क्या है ये सार्स, क्या है कोव, क्या है टू वगैरह वगैरह, सारी बातें हम लोग समझेंगे, ठीक है। स्टार्ट करते हैं। तो वायरल इन्फेक्शन तो हम शुरुआत यहीं से करेंगे कि आखिरकार वायरल इन्फेक्शन का मतलब क्या होता है, क्या होते हैं वायरल इन्फेक्शन। तो आओ समझे जरा। तो क्या कह रहा है, viruses are the unicellular organisms. कैसे होते हैं ये? यूनिसेलुलर, ठीक है, सिंगल सेल के ऑर्गेनिज्म होते हैं यूनिसेलुलर, बल्कि कहना चाहिए कि आ, ये एक्चुअली ए सेलुलर होते हैं, प्रॉपर सेल नहीं होते हैं ये, ठीक है। With genetic material, DNA, RNA कुछ भी हो सकता है। इसके अंदर that are surrounded by a coat made up of protein. तो यहाँ पर यूनि की जगह लिखना चाहिए ए सेलुलर। एक्चुअली इसके ऊपर विवाद है कि यूनिसेलुलर है या ए सेलुलर है, ठीक है। तो जेनेटिक मटेरियल रहेगा डीएनए आरएनए, उसके ऊपर एक प्रोटीन की कवरिंग रहती है बस, उससे अलावा कुछ नहीं रहता। That is surrounded by a coat made of protein. A viral infection is the proliferation. Viral infection क्या होता है? प्रोलाइफरेशन यानी कि फलना फूलना। Proliferation of a harmful viruses within the body. Harmful virus का हमारी बॉडी के अंदर फलना फूलना ही क्या कहलाता है? वायरल इन्फेक्शन की निशानी होती है, ठीक है। Symptoms of the viral illness are due to tissue damage and the associated immune response of the host. Symptoms क्या होते हैं? जो हमारे टिश्यू डैमेज होते हैं या जो हमारा इम्यून सिस्टम होता है वायरस के खिलाफ लड़ने की कोशिश करता है, उसकी वजह से जो सिम्टम्स नजर आते हैं वो सारे सिम्टम्स हमको नजर आते हैं, ठीक है ना। तो यानी सीधी सी बात है, जब क्या होगा कि कि वायरस हमारी बॉडी में अटैक करेगा और हमारे या तो वायरस टिश्यू वगैरह डैमेज करेगा या हमारा इम्यून सिस्टम जो है उसके खिलाफ लड़ता है, उसकी वजह से जो दिक्कतें होती हैं वो सारे सिम्टम्स के तौर पे बाहर निकल के आती हैं। Viral infections are any illness you get from virus. Viral infection क्या, कोई भी बीमारी जो तुम्हें वायरस से मिलती है। वायरस क्या होता है? Small germ that uses your cells to reproduce. Virus क्या है? हमारे ही सेल्स को यूज करता है अपने आप को रिप्रोड्यूस करने के लिए। तो ये एक दूसरी डेफिनेशन आ गई इसकी। कॉमन वायरल इलनेस कौन कौन से हैं? Cold, flu, Covid nineteen, norovirus, stomach flu है, एचपीवी जिसमें वार्ट्स है ना, स्किन के थोड़े से गांठे से बढ़ जाती हैं, herpes simplex virus, cold sores वगैरह, ये तमाम क्या है वायरस के कुछ उदाहरण है। अब ओवरव्यू ऑफ वायरल इन्फेक्शन की बात करें, कौन सा कहां कहां पर इन्फेक्ट करता है, कॉमन कोल्ड किसकी वजह से होता है, इंसेफेलाइटिस, मेनिंजाइटिस किसकी वजह से है, फेरेंजाइटिस किसकी वजह से है, ये पूरा एक ओवरव्यू दिया है जस्ट फॉर नॉलेज, है ना, ओनली फॉर नॉलेज, नॉलेज के लिए है, इसको याद नहीं करना है। यहाँ पे हम देख सकते हैं जो रेस्पिरेटरी की बात आती है, ठीक है, तो रेस्पिरेटरी की जब हम बात कर रहे हैं, लंग्स की बात करते हैं, तो यहाँ पे सार्स कोरोना वायरस भी है, ये हमारे कोर्स में है, इसको हमें पढ़ना है, ठीक है। चलें आगे। अब sars cov 2 क्या है? सार्स का full form very important, full form जो कि अपने कोर्स में है, सीवियर एक्यूट, एक्यूट मतलब एकदम तीव्र, रेस्पिरेटरी सिंड्रोम। सिंड्रोम पता ही है क्या होता है, हमारा रेस्पिरेशन सिस्टम कई सारी चीजों की वजह से क्या होने लगता है, वीक पड़ने लगता है। कोई बीमारी नहीं है, कई सारी चीजों के लक्षण होते हैं। कोरोना वायरस 2, कोरोना वायरस 1 भी था, ध्यान रखना, कोरोना वायरस 1 भी था, उसकी थोड़ी सी कहानी दी है मैंने यहां पर। क्या है डेफिनेशन की बात करें, सीवियर एक्यूट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम, ठीक है ना, सार्स कोरोना वायरस, सार्स कोव के नाम से सबसे शुरुआत में जब भी आया था, ठीक है, तब हम सार्स कोव कहते थे। Which causes SARS is found in China, China में ही आया था सबसे पहले ये, और वापस चाइना से ही आया है। फ्रॉम लेट 2002 टू लेट 2003, जो स्टार्टिंग वाला आया था वो 2002 से 2003 के बीच में था। इट कॉजेज अबाउट 8000 इलनेस, इसने उस समय भी 8000 लोगों को बीमार किया था और 700 लोगों की मौत हुई थी इसकी वजह से। यस, जब पहली बार 2002 में हुआ था, लेकिन वो पूरे ऑल ओवर वर्ल्ड में नहीं था इतना। इट स्प्रेड टू 29 कंट्रीज, पूरी दुनिया में नहीं था लेकिन 29 कंट्रीज में फैला था। एंड देन डिसअपियर, उसके बाद ये चला गया था। Researchers continue to study and develop vaccine for SARS CoV, वो तब से लगातार लगे हुए थे कि कोई वैक्सीन मिल जाए इसके खिलाफ तो ज्यादा अच्छा रहेगा। अब हम बात करें severe acute respiratory syndrome is a viral respiratory. SARS क्या होता है, एक वायरल वायरस की वजह से और रेस्पिरेटरी इलनेस है, है ना, फेफड़ों की बीमारी है, ठीक है। Caused by corona virus, corona virus की वजह से होता है, called SARS associated corona virus, तो इसको हम सार्स कोव कह देते हैं, पूरा एक नाम है ये, ठीक है। कोरोना वायरस डिजीज या कोविड नाइनटीन की बात करें जो कि अपने कोर्स में है, it is an infectious disease caused by SARS CoV two virus, है ना, इसे सार्स कोव टू बोल देते हैं। The virus associated with outbreak, outbreak मतलब एकदम प्रचंड रूप से फैलना, ऑरिजिनेटिंग इन वुहान, सबको पता है, अभी हम सब गुजरे हैं इस चीज से हाल ही में। China has been designated severe acute respiratory syndrome <coughs> corona virus 2, SARS CoV 2। The disease caused by that virus is now officially called COVID nineteen. अब इसको हम लोग ऑफिशियली कोविड नाइनटीन के नाम से जानते हैं। बात क्लियर होगी तो कोविड नाइनटीन ही सार्स कोव टू है। तो ये सब कोविड नाइनटीन के बारे में हम लोग बहुत अच्छे से जानते हैं, बहुत बच्चों ने रिसर्च भी कर रखे होगी क्या है, कहां से आया, तो ज्यादातर बच्चे इसके बारे में जानते हैं, जो नहीं जानते वो आप जान लें। अब एटियोलॉजी किसकी वजह से होता है, <clears throat> तो सार्स कोव टू फुल फॉर्म दे दोगे इसका। अब इसकी जरा मैकेनिज्म समझो जरा, ठीक है, पैथोजेनेसिस। तो होता क्या है ये, देखो यहां पर एंजियोटेंसिन कन्वर्टिंग एंजाइम 2, ये रिसेप्टर्स का नाम दे रखे हैं, ये कोविड नाइनटीन आकर के इनसे जुड़ता है, ठीक है, जुड़ करके ये पूरा आगे प्रोसेस चलती है। ये टेम्प्रेस एस एस टू, टेम्प्रेस का मतलब होता है ट्रांस मेम्ब्रेन सेराइन प्रोटीएस, ये जो एंजाइम आता है इसकी हेल्प से फाइनली ये जो वायरस है मेम्ब्रेन को ये ब्रेक करेंगे और वायरस को अंदर ले लेते हैं। तो पहले स्टेप में, अच्छा तुम लोग क्या करोगे, डायग्राम मत बनाना, पहला स्टेप लिखना SARS CoV two binding to ACE ACE2 receptor and viral entry. ACE2 का फुल फॉर्म क्या हो गया? एंजियोटेंसिन कन्वर्टिंग एंजाइम 2। ये अंदर एंटर करता है सेल के अंदर और रिलीज ऑफ वायरल जीनोम। ये फिर यहाँ पे क्या करता है, यहाँ पर एक एक्चुअली एंजाइम आता है प्रोटियोलाइज करके, वो इसको क्या करेगा, अंदर से ब्रेक करवा देता है और सारा का सारा मटेरियल बाहर आ जाता है। अब वायरल जीनोम प्लस सेंस, अच्छा प्लस सेंस और माइनस सेंस। प्लस सेंस का मतलब ये होता है इसके ऊपर डायरेक्ट प्रोटीन बन सकता है। माइनस सेंस क्या होता है, कॉम्प्लीमेंट्री होता है, उसके ऊपर पहले प्लस सेंस बनेगा और फिर उसके ऊपर <clears throat> क्या बनता है, प्रोटीन बनता है। थोड़ा सा मैं याद दिला दूं, जो बच्चे मैथ वाले हैं उनको ये बात बहुत ही मुश्किल है समझना, <laughs> लेकिन कोई बात नहीं, यहाँ पे हम ज़्यादा समझना भी नहीं है। जो बच्चे बायो वाले थोड़ा समझ लें। एमआरएनए हमको पता है क्या होता है, एमआरएनए के ऊपर क्या बनती है, प्रोटीन बनती है, ठीक है ना। अगर मैं बोलता हूं प्लस, जैसे लिखा ना प्लस सेंस, यानी कि प्लस प्लस आरएनए, तो इसके ऊपर ना डायरेक्ट प्लस आरएनए का मतलब यही किसके बराबर है, यही एमआरएनए है और इसी के ऊपर प्रोटीन बन जाएगी। अगर मैं बोलता हूं माइनस आर आरएनए, तो इसका मतलब है इसके ऊपर पहले एमआरएनए बनेगा फंक्शनल, ये नॉन फंक्शनल होता है एक तरह से, एंटी सेंस होता है। क्या होता है, एंटी सेंस। अभी एंटी सेंस वगैरह बहुत ज्यादा डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है, ये केवल मैं इसलिए बता दे रहा हूं जिन बच्चों को थोड़ा बहुत याद होगा अपना ट्रांसक्रिप्शन ट्रांसलेशन वगैरह, उनको बहुत इजीली वो लोग यहाँ से ग्रैब कर ले जाएंगे कि अच्छा सेंस एंटी सेंस क्या होता है। एंटी सेंस के ऊपर एमआरएनए बनता है, यानी कि सेंस वाला बनता है हमारा, और इसके ऊपर फिर क्या बनती है, प्रोटीन बनता है। तो ये अपने कोर्स में नहीं है, जस्ट समझा दिया मैंने कि ये सेंस एंटी सेंस क्या है। फिलहाल सिर्फ इतना समझना है, यहाँ पर ऐसे याद कर लेना जिन बच्चों को बिल्कुल नहीं पता, सिर्फ इतना समझे। प्लस सेंस ये एमआरएनए होता है फंक्शनल, इसके ऊपर डायरेक्ट प्रोटीन बन जाएगी, ठीक है, डायरेक्ट इसके ऊपर क्या बन जाएगी, प्रोटीन। और आगे आएगा जैसे माइनस सेंस है, इसके ऊपर पहले फंक्शनल एमआरएनए बनेगा फिर प्रोटीन बनती है, ऐसे समझ लो, ठीक है। अब इसके ऊपर क्या होता है, प्लस सेंस है, इसके ऊपर ट्रांसलेशन होता है यहां पर और कुछ प्रोटीन बनती है पीपीए एंड पीपी वन ए बी। ये खास तरह के प्रोटीन्स होती हैं, इनकी ब्रेकडाउन होता है और ये कुछ ग्रुप बना लेती हैं। क्या बना लेती हैं, एक असेंबली बना लेती है। इस टाइप से हम देख पा रहे हैं असेंबली बन गई है। फिर ये असेंबली मिलकर के रेप्लिकेज ट्रांसक्रिप्टेज कॉम्प्लेक्स, ये एक ऐसी असेंबली बनाती है जो क्या करेगी, इसके आरएनए के ऊपर रेप्लिकेशन करेगी, ठीक है, दोनों के ऊपर, प्लस के ऊपर भी और माइनस के ऊपर भी, दोनों के ऊपर क्या करता है ये रेप्लिकेशन और ट्रांसक्रिप्शन दोनों होगा। यानी कि रेप्लिकेशन में क्या होगा, अपने आप को डबल किया जाएगा, और ट्रांसक्रिप्शन में क्या होगा, उसके ऊपर आरएनए बनेगा, और ट्रांसलेशन में क्या होगा, उसके ऊपर प्रोटीन बनता है। तो ट्रांसक्रिप्शन एंड रेप्लिकेशन, तो यहां पर क्या हो रहा है, दोनों चीजें हो रही हैं, इसकी मतलब बढ़ोतरी होती है, एक से दो, दो से चार, चार से आठ, इस तरह से अपने आप को बढ़ा रहे हैं। अब ट्रांसक्रिप्शन और रेप्लिकेशन होने के साथ साथ ये लोग क्या बना रहे हैं, खास टाइप के प्रोटीन्स बना रहे हैं। कौन कौन से प्रोटीन्स बन रहे हैं, genomic, sub genomic RNA plus sense, यहां से क्या क्या बन जा रहा है, न्यूक्लियोकैप्सिड प्रोटीन बन जा रहा है, स्पाइक्स बन जा रहे हैं, मेम्ब्रेन बन रही है इसकी, एनवेलप बन रही है और कुछ एसेसरी प्रोटीन्स बन रही हैं। ये इसके अंदर क्या होते हैं, इसकी ऐसे ये सब चीजें जरूरी होता है एक कोरोना वायरस की पूरा एक सेल बनने के लिए, ठीक है। तो फाइनली सिक्स्थ के बाद क्या होता है, सेवंथ, वायरल प्रोटीन ट्रांसलेशन।
ठीक है, यहां से ये बना, प्रोटीन का ट्रांसलेशन होता है, और ये जो यहां से एक तरह से हम कह सकते हैं कि इसका जो ट्रांसक्रिप्शन, हम इसको ऐसे समझ लें, ट्रांसक्रिप्शन हुआ, ये अलग अलग टाइप के एमआरएनए है एक तरह के अलग अलग तरीके के, इनके ऊपर अलग अलग तरीके की प्रोटीन्स बनेंगी, एस एम ई और ई आर प्रोटीन्स बनेंगी, और ये जो प्रोटीन्स होती हैं हमारे सेल, हमारे सेल के एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम जो कि इक्वल टू सेल मेम्ब्रेन होता है उसमें जाकर के अटैच होती हैं और उसको ब्रेक करके ये इसने अपना एक क्या बना लिया, घरौंदा बना लिया, घर बना लिया। ठीक है, अब इसके बाद क्या होगा, जो आरएनए जीनोम था ये अपने आप को असेंबल्ड करता है और असेंबल करके इसके अंदर ये आ रहा है इधर से, इसके अंदर घुस जाएगा, घुस करके फिर ये पूरी असेंबली अपनी तैयार कर लेगा जो जैसे स्टार्टिंग में था, और फिर यहां से ये वायरस रिलीज हो जाएगा। ठीक है, तो यहां बेटा थोड़ा सा तुम्हें स्टेप बाय स्टेप लिखना पड़ेगा चीजें। जैसे पहले स्टेप लिखोगे कि इसकी एंट्री हो रही है with the help of this, फिर ये रिलीज होता है, फिर ट्रांसलेशन हो रहा है, उस ट्रांसलेशन होकर क्या बना रहा है, ये बना रहा है। ठीक है, तो ये तुम लोग क्या करोगे, क्या चला गया, ये तुम लोग क्या करोगे, एक के ऊपर एक इस तरह से ना चार्ट बनाते हुए चले जाओगे, एक के बाद एक one two three four five six seven eight step में इस तरह लिखते चले जाओगे। ठीक है, और कुछ नहीं करना है, इन्हीं स्टेप को लिखोगे, यही तुम्हारी पैथोजेनेसिस किस तरह से ये ग्रो कर रहा है। बस इन्फेक्ट कर दिया इसने, अब इस बॉडी के अंदर क्या करता चला जाएगा, फैलता चला जाएगा। ये बात समझ में आ रही है, क्लियर है? ओके, तो ये फुल फॉर्म दे दिए मैंने यहाँ पर, कुछ जरूरी थे। नाउ क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन हम सबको पता है, क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन, ठीक है, ऊपर वाला लिखो चाहे ना लिखो, सीधा समझो फीवर आता है, कफ आता है, shortness of breath, fever, cough, shortness of breath, ठीक है, माइल्जिया है, बेचैनी जैसी रनी नोज, सोर थ्रोट, गले में खराश रहेगी, सरदर्द हो सकता है, नॉइजिया, वॉमिटिंग आ सकती है, पेट में दर्द होगा, डायरिया हो सकता है, लॉस ऑफ स्मेल और टेस्ट, जो कि हम देख बोलते थे कि कोरोना हुआ है तो पहली लक्षण निशानी क्या है, सुंगाई और टेस्ट खत्म हो जाएगा और स्मेल खत्म हो जाएगा। तो अलग अलग परसेंटेज के लोगों में ये अलग अलग दिखाई पड़ा है करके, तो उससे हमें नहीं समझना, हमें केवल क्या ध्यान रखना है, क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन याद रखना है, ये तो तुम लोगों को ऐसे भी याद होगा। अब नॉन फार्माकोलॉजिकल मैनेजमेंट कई सारे हैं, हम सबको पता है, हाथ धोते रहो, मास्क लगाओ, है ना, किसको नहीं पता, hand washing, respiratory hygiene and cough etiquette, खांसो तो इस तरह से खांसो, दूसरे को ना, दूसरे के ऊपर ना जाओ, plus respiratory hygiene, respiratory hygiene मतलब जैसे लंबी लंबी सांस लो और खुले वातावरण में सांस लो, इस तरह से, ताकि हाइजीन बना रहा। कीप डिस्टेंस फ्रॉम अदर, दूसरों से दूरी बना के रखें। Frequently clean and disinfect surface, जो आसपास के सरफेस है उन्हें क्लीन करते रहें। तो तमाम बातें हैं यहाँ पे जो पाँच दस तुम्हें समझ में आए वो याद करके लिख दोगे। मतलब कोविड नाइनटीन के बारे में तो मतलब क्या ही बताऊं, मेरे ख्याल से तुम लोग खुद पता है, ये मन से बना के लिख सकते हो। अब यहाँ पे जो फार्माकोलॉजिकल मैनेजमेंट है, इसमें जैसे मैं बोल रहा हूँ एंटीबायोटिक वगैरह, तुम लोग कुछ बच्चे होंगे सर ये सब तो था ही नहीं, था क्या जो हम सब लोग बहुत कॉमन जो नाम सुने हैं यहां से, क्या सुने हैं, आ, अभी बताता हूं मैं, कहां गया कहां गया कहां गया, अरे आ, जैसे कि रेमडेसिविर, ठीक है, रेमडेसिविर, ये सुना होगा बहुत ज्यादा नाम, तो ये सबसे ज्यादा पॉपुलर थी। अदरवाइज ये सारी दवाइयां हैं जो sars cov 2 के खिलाफ लड़ाई लड़ती हैं। तो उसमें कुछ एंटीबायोटिक का भी इस्तेमाल कर लेते हैं हम लोग, एजिथ्रोमाइसिन प्लस क्लोरोक्विन कॉम्बिनेशन में, कुछ एंटी फाइब्रोटिक ड्रग्स का इस्तेमाल कर लेते हैं, कुछ एंटी हेलमिंथिक ड्रग्स का भी इस्तेमाल कर लेते हैं, एंटी इन्फ्लेमेटरी ड्रग्स का भी इस्तेमाल कर लेते हैं, इन्फ्लेमेशन वगैरह रहता है, ठीक है। तो तमाम है, तो इनको जरूर याद करेंगे। और ये तमाम दूसरी चीजें हैं, इम्यूनोसप्रेसेंट वगैरह है। इम्यूनोसप्रेसेंट क्यों कर रहे हैं हम लोग? क्योंकि इम्यून रिस्पॉन्स बहुत जबरदस्त तरीके से काम करता है, तो दिक्कतें बढ़ती हैं थोड़ी सी। तो ये तमाम चीजें हैं जो हम सार्स के खिलाफ इस्तेमाल करते हैं, जिसमें सबसे ज्यादा तुम लोगों ने इनके नाम सुन रखे हैं, ठीक है। आ, फेवी, आ, फेविपायरावीर, लेनिनामिवीर, ओसेल्टामिवीर, ठीक है। इसमें जैसे मैंने बताया तुमको रेमडेसिविर तुमने बहुत सुना होगा, राइबाविरिन, ठीक है। तो जो नाम तुमको इजीली याद, एजोडी, एजोडीन, तो ये तुम्हें क्या करना है कि चार पांच कैटेगरी और एंटीवायरल की चार पांच ड्रग, ये एंटी इन्फ्लुएंजा है, एचआईवी प्रोटीज इनहिबिटर्स हैं ये, और अदर एंटीवायरल्स हैं ये, ठीक है ना। तो फार्माकोलॉजिकल मैनेजमेंट हम सबको पता है, एक ही ड्रग का नाम मत लिख देना, काफी चीजें और भी हैं जो मैनेजमेंट में हम लोग इस्तेमाल करते हैं। जब डॉक्टर ट्रीटमेंट करता है तो कई सारी चीजों को एक साथ इस्तेमाल करता है, लेकिन हम लोगों में क्या था, एक दवा पॉपुलर होगी कि हाँ मेन दवा ये है, तो बस मार्केट में उसकी फिर कमी हो गई थी, ठीक है, ओके। तो फार्माकोलॉजिकल मैनेजमेंट में कुछ नहीं होता, हमें दवाइयां याद रखनी है, ठीक है, जो आसानी से याद हो जाए, जैसे कि एंटीबायोटिक ये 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 एंटी मलेरियल है, यहां तक याद कर लेना काफी है इतना, ठीक है। जरूरी नहीं है कि सारे के सारे लिख के आओ एज इट इज, पांच छह कैटेगरी तुम्हें लिख देनी है, उतने में हमारा काम हो जाएगा। तीन नंबर का दो नंबर का क्वेश्चन आता है ना, पांच नंबर में आएगा नहीं फार्माकोलॉजिकल मैनेजमेंट, दो या तीन नंबर में आएगा, उसी के हिसाब से हमें आंसरिंग करनी है, ठीक है ना। बात समझ में आ गई, क्लियर है? आगे आते हैं हम लोग। अच्छा, तो चैप्टर खत्म हो गया, सॉरी लेक्चर खत्म हो गया। तो ये हमारा लेक्चर था और ये पूरा कंप्लीट चैप्टर हो गया। आठ लेक्चर थे इसके अंदर, काफी लंबा चला एक्चुअली, बीच में थोड़ा सा गैप भी हो गया था, खैर कोई बात नहीं। तो ध्यान रखना बेटा, पढ़ते रहना है, नोट्स वगैरह सब डिस्क्रिप्शन में है, <coughs> सब डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, कोई भी चीज मिस नहीं होगी। ये मेरा नंबर है, कॉल करो। और फिर कह रहा हूं बेटा, अगर कॉल नहीं उठती है ना तो थोड़ा सा आगे पीछे करके कॉल कर लिया करो, क्योंकि बहुत ज़्यादा बिजी हो गया हूं, दिन भर बच्चों के कॉल आते हैं मेरे पास, मैं कई बार रिसीव नहीं कर पाता हूं। शुरुआत में कम था तो सबके कर लेता था, अब क्या होता है थोड़ा बिजी होता हूँ, काम कर रहा होता हूँ, उस बीच कई, कई, कई बार लेक्चर ले रहा हूँ तो उस बीच में मैं फिर साइलेंट करके रखता हूँ, तो नहीं रिसीव कर पाता हूँ, फिर बाद में कई बार भूल जाता हूँ, एक के बाद दूसरा काम लग जाता है मेरे को, ठीक है ना। तो कोई बात नहीं, व्हाट्सएप मैसेज कर दें, अगर कॉल नहीं हो पाई है तो व्हाट्सएप मैसेज कर दें, मैं जब देखूंगा व्हाट्सएप तब तुम लोगों को उसका रिप्लाई कर दूंगा। बात बाकी पढ़ते रहना है, ये अपना ऐप है, ठीक है, बच्चे इससे बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस कर रहे हैं, आप इसको ले सकते हैं, ठीक है। और कोई प्रॉब्लम आती है तो मुझे कॉल करें। और सबसे बड़ी चीज, रिवाइज करते रहें, पढ़ते रहें। All the best.